हेलो एवरीबर स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मैं तरे एजुकेशन हब पे आज का जो लेक्चर है वो हिमें जगराफी का लेक्चर नंबर थ्री है जो कि जिसमें हम पॉपुलेशन के बारे में स्टड़ी करने बादे हैं इस लेक्चर के बाद आप इस को करेक्टली कर पाएं आप देख सकते हैं कि प्रिलेम्स 2011 उसके बाद प्रिलेम्स 2013 में दो-दो कोश्चन पूछे गए हैं इसी टॉपिक से और मेंस 2015 में भी इससे कोश्चन आया हुआ है तो आप जल्दी से अपनी सरसरी निगाहों से इन कोश्चन को देख लें ताकि प्रहाई करने वाले हैं और किस तरह से यूपियसी इससे कोश्चन बना सकती है चाहे हो प्रिलेम्स हो या मेंस हो तो जब भी हम पॉपुलेशन की बात करेंगे यानि जनसंख्या की बात करेंगे वह भी जो जो हम हम हीमें जगराव भी पढ़ रहे हैं तो हम हीमें को एज आली भाती बैठ जाना चाहिए क्योंकि हीमें को हम रेस्फरेंस पॉइंट इसलिए मान रहे हैं क्योंकि जितने भी रिसोर्सेस आपके सामने एवलेबल हैं या फिर जितने भी पोटेंशियल रिसोर्सेस उनको रिसोर्सेस बनाने वाला वह आदमी ही है वह मानों है जो कि अपनी स्कील से अपनी छमताओं से इसको एक रिसोर्स के तोर पर उपलब्द करवाया जो कोईला है वह कोईला तब तक पत्थर ही था जब तक मानों ने उसे रिकुर्नाइज नहीं किया और उसके ऐजे फ्यूल यूज करने की पत्ति नखोज ली उसी तरह से जो डायमंड है कितना ज़्यादा बिसकेंती है ना लेकिन वो भी तो एक पत्थर ही है तब तक वो पत्थर था जब तक मानों ने उसे अच्छे तरह से तरासा नहीं और एक वेल्यूएबल पदार्थ के रूप में उसे दुनिया के सामने पेश ना किया तो हम देख रहे हैं कि जो सारी चीजे हैं वो मानों की ही इर्दगिर्द घूमती है आज हम क्लाइमेटिक चेंज की बात करते हैं वो इसलिए करते हैं ना कि इससे ही में बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहा है हम अर्थ पे रहते हैं तो अर्थ के क्लाइमेटिक जोन की बारें बात करते हैं की बात तो नहीं करते उसी तरह से क्लाइमेटिक चेंज की जब हम बात करते हैं तो वेनस के इटमस्फेर की बारे में बात नहीं करते तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी तो कि हम घुमें जगराफी में ही में को एजे रिफ्रेंस पॉइंट मान कर श्टडी करते हैं लुकिया होती है तो जो पॉपुलेशन जो डेंसीडी है अगर उसे मैं आपको सरल भासा में समझाओं तो ये पर एरिया करके मापा जाता है यानि कि नंबर और पॉपुलेशन इने एरिया आप उसे population density कहते हैं इसलिए आपने सुना होगा कि कहें कहें पर यह आप देखा होगा कि government जो है वो बोर्ड पे सड़के किनारे लिखी होती है कि यह घानी अबादी वाला छितर है तो वो कैसे हम लोग आपते हैं कि एक particular area में कितने number of people रह रहे हैं आपन जो एरिया है उसे ही हम लोग क्या कहेंगे population density कहेंगे यह आपको population density के बारे में समझ लेने चाहिए तो जैसे कि जो हमारे यूटीज हैं जैसे कि देली हो गया देली इंडिया का सबसे populated city मारा जाता है यहां पर अगर पर स्कॉयर किलोमेटर आप population देखें तो बहुँ ज हो कि ऐसे population है एक एक किलोमेटर जो फिगर्स है जो मतलब की जो डेटा है वह अभी हमने आरे पास census 2011 का है आपको पता होगा कि जो census जो है उसमें हम लोग जनसंख्या के बारे में बात करते हैं जनसंख्या के बारे में श्टड़ी किया जाता है उसमें और उसका एक डेटा गौर्मेंट अपने पास निकालती है अलग अलग तरह की डेटा है number of females कितने है sex ratio क्या है population कितनी है और वो गौर्मेंट को यह मदद देता है कि वो अपने तरीके से अपनी एकनोमिक को प्लान कर सके लोगों के लिए scheme निकाल सके क्योंकि आपके पास एक data होगा तब ही आप चान सकेंगे कि आपको कितने population के बारे में कितने population के लिए कोई scheme चलाना है इसलिए census बहुत important है आपको पता होगा कि जो census है इंडिया में फूल जो census है वो जो सुरुवात हुई वो 1881 के बाद सुरुआ हुई और 1881 के बाद लगतार जो है हर एक 10 years के बाद ये census चलता रहता है ठीक है तो पहले तो हमने देखा कि population density हम किसे कहेंगे एक सरेलवासा में अब population की जब हम बात कर रहे हैं तो population growth की भी बात करेंगे हम यानि कि population growth में हम लोग कितने तरह के growth दे growth है actual growth है ठीक है और उसके बाद फिर हम लोग ये देखेंगे कि कितने सालों में कितने years में यह जो population है वो डबल हो जा रही है तो जो population growth की जब हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब किया हुआ तो इसका मतलब आप सिधा से यह समझें कि कि किसी पार्टिकुलर छेतर में एक पा पॉइंट आफ पिरियड है जैसे कि मान लिजे कि यह 2011 है और अभी जो census होने वाला है वो 2021 का होने वाला है तो इन गैप के बीच में कितने number of people जो है वो उस territory में हैं उसे ही हम क्या कहेंगे population growth कहेंगे तो अगर मान लिजे कि यहां पर जो population थी वो कुछ 10-21 million थी और यहां प और जाकर वो 12-28 million हो गई कुछ इस तरह से तो हम देखते हैं कि दोनों में कितनी changes जा रही है population में उसी हम कहेंगे population growth तो so the change in number of inhabitants of a territory during a specific period of time is called population growth अभी जो population growth है वो positive भी हो सकता है और negative दोनों हो सकता है आप सोचेंगे कि यह negative कैसे हो सकता है तो negative यह तब होगा जब जो birth rate है जो birth rate है वो less होगा किसे death rate से तो हम कहेंगे कि जो population growth rate है वो negative है और अगर birth rate ज्यादा है death rate से तो हम कहेंगे कि population growth rate है वो positive है अब यह जो population growth rate है यह दोनु हो सकता है natural growth भी हम लोग बोल सकते हैं या फिर एक actual growth होता है natural growth की जब हम बात करेंगे तो सिर्फ हम births और deaths की बात करेंगे number of births and number of deaths की तो आप number of births और number of deaths को में से number of births को number of deaths घटा दें number of births में से तो आपको natural growth मिल जाता है लेकिन एक actual growth होता है क्योंकि जो population किसी एक region में जो population है सिर्फ birth और death को ही depend नहीं कर रही है यह भी हो सकता है कि इस region से किसी दूसरे region में लोग पलायन करके या नि माइगरेट करके चले गए हों या फिर किसी तीसरे region से इस region में लोग कुछ आ गया है तो हम इसे जब consider करते हैं तो उसे हम बोलते है एक्चुल ग्रोथ कि एक्चुल में कितनी ग्रोथ हो रही है तो आप एक्चुल ग्रोथ में देख सकते हैं कि बर्थ नमबर अव बर्थ माइनस नमबर अव देड्स प्लस इन-migration इन-migration यानि कि वह जो region में कितने लोग particular आए हैं उस time period में और out migration की उस region से कितने लोग गये हैं जो in migration है उसे हम immigration कहते हैं I-A-M-I-G-R-A-T-I-O-N इसे immigration कहा जाता है और out migration है कि उस छेतर से लोग कितना बाहर जा रहे हैं उसे immigration कहा जाता है जो कि E से शुरुआत होता है तो out of out मतलब की immigration और in मतलब की I-E से शुरुआत होने वाला immigration इसमें आपको confuse नहीं करना चाहिए क्योंकि दोनों एक ही जैसा pronounce होता है इसलिए confusion जादा होता है अब इससे related current affairs की news है जो कि आज 27 July कि हिंदू जो paper है उसमें छपा है जिसमें बात की गई है एक bill की बात की गई है जो कि Indian government लेकर आई है जिसे कहें जिसे बोला गया है कि immigration bill 2021 इस bill की बात करें तो आप यह देखें कि यह जो new debt does not go far enough the new bill is better than the immigration act 1983 but more reforms are needed to protect Indian workers इसमें जो बात की गई है एक्चोड़ी यह इसमें जो immigration bill की बात की गई है जो immigration bill है उसकी जो कानूनी जो पहलू है उसे हम GS paper 2 में देखेंगे लेकिन यहां पर हमें immigration bill की बारे में यह जान देने चाहिए कि आखिर की 1983 में ऐसे क्या थे कि जिससे की लोगों को दिक्कत होती थी और उसमें changes किये जा रहे हैं तो आपको जो immigration bill 1983 का था उसमें क्या थे बहुत सारी कमिया थी जैसे कि discrimination होता था उसके बाद फिर दूसरा है कि poor livelihood जैसे कि क्या होता है नो कि आपने यह भी देखा होगा कि ब्रिटिश टाइम में जो अंग्रेज लोग थे वो एज एजेंट उनको एज प्लांटेशन वरकर यहां से लोगों को दूसरी जगह पर भेजते थे उसी तरह से आज भी लोग जो हैं कि जो एजेंट्स हैं वो क्य डिटे के बारे में बताया जाता है यहां के लिवसा वेजह दिया रहा यहां के लिए लेकिन जो यहां से migrate करके गए हैं, उनको कम wages दिये जा रहे हैं, तिसरी चीज है कि discriminate किया जा रहा है, discrimination हो रहा है, आज बर्थ प्लेस के तोर पर, तो यह सारी जो चीजे हैं, इनके बारे में सरकार चिंतित हैं, और वो bill लेकर आई हैं, जिससे क्या होगा, कि जो agents यहां से migrants को ले जा रहे हैं, और उन पर एक foundation, एक liabilities, एक responsibility दी जाएगी, तो यह आप देहिंदो पेपर से पढ़ सकते हैं, इसका जो कानूनी वाला जो legal matter है, वो हम GS paper 2 में पढ़ेंगे, तो हमने देखा कि जो actual growth है, उसमें हमने बर्थ की बात की, देट्स की बात की, और migration की बात की, तो हम components of population change, जब पहला है वो birth, दूसरा है death, और तीसरा है migration, जब हम birth की बात कर रहे हैं, तो हम बात करेंगे, crude birth rate की, यानि कि CVR की, crude birth rate की बात की जाए, तो हम यह कहेंगे, कि number of live birth, इन ए year, 5000 population, इने particular region, कि जो number of जीवित, जितने बच्चे पैदा हुए है, एक हजार population पे, उसे हम लोग क्या कहेंगे, crude birth rate कहेंगे, तो आप यह देख लें कि CVR का जो हम formula लेखेंगे, बी आई अपोन, पी इन्टू 1000, जो बी आई है, यह denote कर रहा है, live birth during a year, और जो पी यह denote कर रहा है, वो population of the area के बारे में denote कर रहा है, और हम 1000 से इसलिए multiply कर रहे हैं, क्योंकि हमें हर एक 1000 population पर हम यह देख रहे हैं कि कितने number of life birth जो सीसु पैदा हुआ है, जीवित सीसु पैदा हुआ है, दूसरी चीज है death rate याने की crude death rate की बाद, तो इसमें हम लोग live नहीं बोलेंगे, live का मतलब होता है, जीवित यहां पर हम सिधे बोलेंगे, number of deaths in a particular year per thousand of population, ठीक है, और इसका भी formula कुछ इस तरह हो जाएगा, जो आप D denote करता है number of deaths, और P denote करता है population of the particular area, और into 1000 इसलिए कर रहे हैं, again, क्योंकि हम लोग हर एक thousand population पर इसे निकाल रहे हैं, जब हमने migration की बात की थी, अभी आपको, तो हमने बिल के बारें बात किया था, और आपको बताया, कि लोग वहां पर क्यों जाना चाहते हैं, तो, देखी, migration का दो factor है, एक push factor होता है, और दूसरा pull factor होता है, push factor यानि कि जिस region में है, वहां से एक push factor create होता है, और किस वज़े से create होता है, जिससे वो लोग उस जगह को छोड़ना चाहते हैं, तो कुछ region से उसका, जैसे कि poor living condition हो सकता है, वो particular region का, या फिर unemployment की condition है, कि वह पर उन्हें जॉब नहीं मिल रहा है, इसलिए वो दूसरे जगह पर जाना चाहते हैं, जहां पर job opportunity अच्छी है, या फिर तीसरा रिजन यह हो सकता है, कि unpleasant climate है, climate बहुत harsh है वहां पर, और वो कुछ अच्छी climates के जाने चाहते हैं, जैसे कि आपने देखा कि जो coastal area है, वो का जैसे कि बिहार में अगर हम बात कर लें, तो कोशी नदी बिहार का सोक कहा जाता है, वहां पर कोशी नदी जो है, अपनी रास्ता हमेंसा change करती रहती है, जिसके कारण लोग को अपने घर बार छोड़ कर वहां से जाना पड़ता है, और बहुत मूस्किलों का सामना करना एपिडेमिक्स या कोई ऐसी बीमारी उस रीजन में फैल गई है कि जो कि लाइलाइज बीमारी है जिसके बाद से बहुत सारी देद्स हो रहे हैं तो लोग वहां से प्लाइन करके दूसरे जगा पर सिफ्ट हो जाते हैं हिच अधा जी हो सकता है कुछ ऐसे जड़ब हो सकता है या इथनियश इथने कंफ्लिक्ट हो सकता है दो गुटो में जड़ब हो सकता है जिसके बाद जिस से क्या है कि वह रिजन ese话 जो है वह अब लिफिड़ीबल नहीं वहां पर लोग नहीं रह सकते हैं से किसी दूसरे चल लिए आपको पता होगा रहांगिया मुसलिम कि जो वह मुझाम यंइन्मार के जो रखहाइन विलेज रहां से वह माईग्रेट होकर पहले बंगलादेश आहिं और असुए बंगलादेश के बाद वह फिर इंडिया में अटर कर गये तो वहां से क्यों माई वहां पर बुधिश्ट लोग का पॉपलेशन ज्यादा होने के कारण रोहंगिया को वहां से प्लाइन करना पड़ा माइग्रेट करना पड़ा तो दी जार्दा फैक्टर्स जो की पूस्ट फैक्टर की तरह काम करते हैं आपको उजाम में इस तरह से किटेग्राइज करके लि होगा सांती होगी तो बेटर एजुकेशन होगा बेटर इंफ्रास्ट्रक्टर होंगे तो यह सब चीज़े क्या है वो पूल फैक्टर की काम करते हैं जैसे आप देख लें कि बिहार से कोई लड़का देली क्यों पढ़ने आता है क्योंकि देली में अच्छे-च्छे कोचि नहीं है मतलब कि क्लाइमेट देखा जा तो गर्मी बहुत जादा है लेकिन यहां पर जो ऑपर्चुनिटी है वह आपको अच्छे तरह मिल जाती है इसलिए लोग क्या है कि जो और एक तरह से जो ग्रूप ग्राम और जो देली वाला जो बेल्ट है वह क्या है कि एक तरह पूल कर रहा तो इसे ही कहेंगे हम माइगरेशन काूल़ फैक्टर πो यह समझ में आ गया हो। सब्सक्राइब कि हमने आपको बताया था कि doubling time of the population का मतलब है कि कितने समय के बाद कितने time के बाद जो हमारी population है वो double हो जाएगी इसे हम कैसे निकालेंगे तो अगर मान लिजे कि आज की जो population है एक particular region ली वो हम समझते हैं कि 1000 है ठीक है population जो change हो रहा है वो 1000 है और जो मतलब कि previous जो population था अभी जो जनसंख्या निकाली गई उसमें क्या था कि जो rate जो change आया population में जो मैं change बोल रहा हूं वो 1000 है total population वहाँ का 2000 था तो हम यह देखेंगे कि यह किस rate से इसका rate किया है तो अगर हम rate देखें तो आप देख सकते हैं कि 0.5 और इसका अगर हम percentage निकाले तो 50% के rate से यह क्या है यह change हो रहा है तो अगर हम 50% add करें साल दर साल तो यही 50% क्या होगा दूसरे साल भी होगा तो दूसरे साल क्या हो जागा यह 100% हो जाएगा जाकर है क्योंकि अभी 2000 था जिसमें 1000 चेंजे जाए थे उसके बाद फिर नेक्स्ट येर फिर 1000 और एड हो जाएगा तो यह 2000 2000 प्लस करके हम लोग 4000 हो जाएंगे तो यह क्या हो जाएगा यह डबल हो जाएगा 2000 का यह 4000 problem यह जाएगा यह हुआ कि दो साल में अगर इस रिट से चला जाए तो बाद नहीं हो जाएगी अभी इंडिया की जो population growth rate है वह 17.6 के लगवग है 17.6 और 17.4 के लगवग है अगर इस रिट से देखा जाए तो इंडिया के पॉपुलेशन कितने साल में दोगनी हो जाएगी यह आप कल्कुलेट कर सकते हैं जिस तरह से हमने कल्कुलेट किया तो आप देखे कि साल दर साल किस तरह से पॉपुलेशन क्या है कि डबल होता रहा जो 10,000 BC जो है वहां पर पॉपुलेशन 5,000,000 था उसके बाद 1650 AD यानि कि करेदेड़ 1000 साल लगें इसे 500 पॉपुलेशन पहुचने में उसके बाद फिर 1804 AD में यह हो गया सिधे दोगना हो गया 500 से 1000 मिलियन हो गया और यह जो डबलि दिरे क्या ही डबलिंग टाइम जो है वह कम होता जा रहा है 123 एर्स हो गया 47 एर्स हो गया और नेक्ष्ट जो है पुरे वर्ल्ड पॉपुलेशन का जो डबलिंग जो रेट है उसके हिसाब से जो पॉपुलेशन डबल हो जाएगा जैसे कि 4000 मिलियन से 8000 मिलियन जो संभावन है होने की वह है 2022. ह occur by थूफ जा कि अप्चे क्या हो जाएगा यह 51 यार्स में यह डबन हो जायगा इसपेंट की किया जा रहा है यह एक hydraju आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे जो तो डबलिंग year जो है वो कम होता जा रहा है अब यह मंद्त कम होता जा रहा है या या Bताता है कि हम किस तरह से ऐक로 है जो के जब हम इंडसेवरी आपनाशन में गया की किस तरह से population चेंजे जाएं तो हम इसे तीन स्टेज में डिवाइड कर सकते हैं आप इसे ध्यान से समझेगा एकजाम में पूछे जाते हैं और आपको free hand ही इसका जो graph है इसका आपको free hand ही बनाना चाहिए और copy पर आप free hand बनाएंगे और हमने भी यहां पर free hand ही बनाया है तो कि इसमें जो जो theory बोलती है demographic transition की theory जो बोलती है उसने क्या किया कि तीन स्टेज में डिवाइड किया यह तीन स्टेज है जो पहला स्टेज है जहां पर क्या था कि जो occupation था वह एग्रीग्रेडियन था यानि कि लोग क्रेशी पर ज्यादा dependent कर रहे थे क्रेशी ही उनका मुख birth rate भी बहुत ज्यादा था और death rate भी दोनों बहुत ज्यादा था birth rate इसलिए ज्यादा था कि लोग ज्यादा से ज्यादा इंसान जो बच्चे पैदा करते थे वो इसलिए करते थे क्योंकि जो occupation उनका था वो खेती का था और खेती माना जाता है कि वो जितने helping hands होंगे उतनी ज्यादा उसके लिए अच्छी बात है लोग ज्यादा काम कर पाएंगे ज्यादा खेती कर पाएंगे ज्यादा लोगों की ज़रूत होती है क्योंकि agriculture इसे लेवर इंटेंसिफ सेक्टर तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा लोग बच्चे पैदा करते थे और देर त्रेट इस से वह अपनी रक्षा कर सके इस दिए देर रेट भी बहुत ज्यादा था फिर जब नेक्स्ट स्टेज में हम लोग इंटर करते हैं तो धीरे-धीरे हम लोग क्या कर देखते हैं कि जो बर्थ रेट और देर रेट में दोनों में धीरे-धीरे आप देखिए कि डिकलाइन होत इसमें क्या था कि बर्थ रेट तो बर्थ रेट तो हाई ही रहा लेकिन देर थेट में डिकलाइन वह डिकलाइन इसलिए आया क्योंकि इंड़ेश्ट्रेयरे रेवल्यूशन हो आई और इसी टाइम पर बहुत सारे मेडिकल्स में खोज किये गए और आपको पता है वेक्सि लोगों की बढ़ने लगी लोग सिस जवानी में यानि यंग एज में ही उनकी देथ नहीं होने लगी और उसे प्रिवेंट गया तो टेकनिकली एडवांस होने के कारण हमारी देथ तो डिक्रीज हो गई लेकिन बर्थ रेट हमारी अभी ज्यादा ही थी लेकिन जब इंडस्ट्रियल फेज में पहुंच जाएगा और वह एगरीगरियन जो अकुपेशन है वह पुरी तरह से ट्रांजिशन हो गया किसमें इंडस्ट्रियल अकुपेशन में तो क्या है कि इंडस्ट्री जो है वो टेकनोलोजी वर्क करती है लोग ज्यादा एजूकेटेड भी हुए एजूकेशन भी आया लोगों में और लोग फैमिली प्लानिंग करने लगे लोग और जिसके कारण क्या हो गया कि यह वाली जो स्टेज है जिसमें बर्थरेट भी डिकलाइन किया और देथरेट भी इसमें डिकलाइन तो अल्रेडी हो रहा था टेकनोलोजी के कारण और इसमें क्या है कि लोग बर्थरेट एंड लो देथरेट तो आपको यह ट्रांजीशन पता चल गया होगा कि स्टेज बन में स्टेज टू में स्टेज थरी में किस तरह से हमने आगे बढ़ा पहले जो स्टेज था उसमें देथ हैं बर्थरेट वाज बहुत हाई सेकेंड स्टेज में बर्थरेट वॉए हाई लेकिन भी देथरेट कम हुआ लुख लेकिन जो थर्ड स्टेज यह दोनों उसमें बर्थ अंड बघर कि हमने स्टार्टिंग में आपको पूश्चन बताया था जो पीर सी में पूचा गया है अग्हाद याउड़ देट टार्यूंग ट्रान्जिसं में इसमें दिया है पहला लो बर्थ रेट्ट लो देट्थ रेट्ट सेकेंड है ऑप सल हाइब रूर्थ रेट्प रूध देट थर्ड ओप्सन है high birth rate with the low date rate तो इसमें क्या है कि आपको select the correct order of the above stages using the code इसमें क्या order पूछा है कि किस order में है यह तो आपको अभी हमने देखा कि किस तरह से transition हुआ तो सबसे पहले क्या था कि high birth rate with the high date rate यानि कि second वाला पहले होगा यानि कि ये ये और D को हम eliminate कर सकते हैं B and C में स से ही कोई हमारा answer है अब उसके बाद second के बाद क्या था कि जब जो birth rate है वो high ही रहा लेकिन death rate है वो low हो गया तो यानि कि second के बाद 3 आएगा यानि कि हमारा option number C यहाँ पर सही हो जाता तो इस तरह से आप question कर सकते हैं और हमने ये demographic transition देखा जो next हम देखते हैं वो है population composition population composition में हम क्या क्या पढ़ेंगे कि sex composition के बारे में बात करेंगे age structure के बारे में बात करेंगे और occupation के बारे में बात करेंगे डिमोग्राफिक डिविडेंट क्या होता है इसके बारे में हम देखेंगे जो आज हम population composition में देख रहे हैं वो है sex composition कि sex composition क्या आपको बाता है कि किसी particular area में किसी particular population में कितने females हैं और कितने males हैं उसके बाद जब हम sex ratio के बारे में बात करते हैं तो हम जो इंडिया में है वो हम देखते हैं कि परती हजार पुरसों के पुरसों के एवज में यानि कि पुरसों के तुलना में कितने number of females हैं तो हम बोल सकते हैं sex ratio के बारे में कि number of female population per thousand male population is called sex ratio यह हमारे इंडिया में इस तरह स से आपा जाता है जब हम फॉरण की बात करते हैं तो वहां पर नंबर ओफ मेल पॉपलेशन देखा जाता है किसके तुनला में नंबर ओफ हीमिल के तुनला में तो यह हमने देखा इसी से रिलेटेड एकनोमिस सर्वे 2018 में एक बात कही गए थी मेटा सन प्रिफरेंस आपको तो पता है कि हमारी जो सोसाइटी है वो पेट्रियार की सोसाइटी है और इसमें पूर्सों की भूमिका ज़्यादा देखी जाती है और उनको ज़्यादा प्रिफरेंस दिया जाता ह है महिलाओं के बनिस्पत में इसलिए क्या है कि हमारी जो सेक्स रेसिव बहुत सारे राज्यों में बहुत ही कम है जैसे कि हरियाना के छेतर में आप देखिए तो वहाँ पर हजार पूर्सों के एवज में बहुत ही कम आठ सो के आसपास कुछ आप ये डेटा आप देख लेंगे तो इतनी कम है कि हजार पूर्सों पर सिर्फ साड़े आठ सो तक वहाँ पर फिमेल्स है इसी के इसी कारण से जो गौर्वर्मेंट है हमारी वह बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यूजना लेकर आती है और उस एक अभियान की तरह तरीके से चलाया जाता है यह से इलनागों और एकनौमिस सर्वेट 2018 में बात की गई कि मेटा सन प्रिफरेंस की मेटा सन प्रिफरें आप यह देखें कि तो हिंदू में भी इससे आर्टिकल आया था कि इंडियाज अनवांटेड गर्ड एकनौमिस सर्वेट हाइलाइट्स हाउ प्रिफरेंस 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 है यह यह कहता है कि लोग बच्ची पैदा करते जाते हैं तब तब जब त जाट है वो सन ना हो तो खूयकこ कि मेंस्ता सकते हैं कि किस तरह से जो फिमेलस पैदा UFC 보여ED आइज तो ऑफिमेलस पैदा हो रही हैं starting चाह में ही वह फिमेल चाइल्ड पैदा हो रही है और चुकि हमारे देश में जो प्री सेक्स डिटर्मिनेशन है वह बैन है तो इसके कारण क्या है कि लोग जो है कि लेकिन जो मतलब कि पूत्र की जो चाह है जो सन की चाह है वो तो बरकरार है और वो इसलिए है उसके जो कारण गिनाये गए है एकनोमिक सर्वे में कि सेवरल रिजन्स बिहांड प्रिफरिंगे मेल चाहिड्ड सच आइज यह कारण है क्योंकि साधी के बाद जो औरतों को जो महिलाएं है उनको अपने पूर अपने हैस्बेंट के घर जाना होता है दूसरी चीज है कि इनहेरेटेंस ऑफ्रोपर्टी कि हमारे यहां जो सद्यों से जो चली आ रही है प्रेटर के सोसाइटी के विज़से कि जो फ्रोपर्टी का जो मालिक होता है बेटा बनता है और इसके बाद जो बहुत सारे जो रिच्वस पप्रम की जाते हैं वो बेटे के दोवारा ही किया बहुत चारे स्टेट में इसके कारण भी लोग क्या है कå PREFER करते हैं सन को यानि कि बेटा होना ज्यादा PREFER करते हैं और इसी कारण क्या है कि यह हम unwanted girls की बात कि गही economy services इसका कारण क्या है कि अचिए सन मेटा प्रिफरेंस भोकी लोग पुत्र की जाह में कि जब तक उनका लाश्ट शायर्ड सन ना हो तब तक वह इससे क्या होता है कि पॉपलेशन में भी काफ़ी ब्रीदी हो जाती है और एक घर में आप देखेंगे कि पॉपलेशन ज्यादा तर मतलग कि जो population है वो ज्यादा है ज्यादा बच्चे हैं एक family में जिसका कारण यह भी है अब यह जो है question आता है question पूछा जाता है कि जो population है 2015 का जो question पूछा गया था means में कि population जो है यह poverty का कारण है यह poverty जो है वो population का कारण है इसके बारे में आप लोग सूचिए हम इसे next lecture में discuss करेंगे next lecture में हम लोग और भी चीज़ें discuss करेंगे जैसे कि total fertility rate है TFR जीसे बोलते हैं या replacement fertility rate है या फिर हम लोग demographic dividend की बात करेंगे तो इन सब के बारे में हम next lecture में discuss discuss करेंगे यह population का पार्ट वन अपने लेक्चर देखा अगर आपको हमारी लेक्चर पसंद आती हो तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब करें और वाइडली से share करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमारी लेक्चर पहुंचे और हमारा